कि जरूरी तो नहीं जीने के लिए सहारा हो, कि जरूरी तो नहीं जीने के लिए सहारा हो, जरूरी तो नहीं हम किसी के हो वो हमारा हो। कुछ कश्तियां डूब भी जाया करती है, जरूरी तो नहीं हर कश्ती का किनारा हो। आप सभी का Gurukul Army ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। गुड मॉर्निंग, सुप्रभात एवरीबॉडी। ब्रह्मास्त्र सीरीज आपकी G K gs महत्वपूर्ण, साथ ही में करंट BSTC, आर्मी, दिल्ली पुलिस और राजस्थान पुलिस, SSC और एयरफोर्स के लिए बिल्कुल हर रोज दिन महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम में छपने वाले हो। BSTC वाले बच्चे खासकर ध्यान रखना, उनका एग्जाम बहुत नजदीक आ गया है, तो वो बच्चे तैयार रखना, आपकी जो ब्रह्मास्त्र सीरीज होगी। और साथ ही में आर्मी और दिल्ली पुलिस वाले बच्चे भी कमर कस लीजिए, उनका भी एग्जाम बहुत जल्दी आने वाला है। और आर्मी के जो एमएस की बैच है वो भी चल रहा है, तो उनके लिए भी महत्वपूर्ण होगी। तो बिना किसी देरी के क्लास का आगाज करेंगे कि बापू तेरे पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाऊंगा, तू सपने बड़े देख पूरा करके मैं दिखलाऊंगा। तो बिना किसी देरी के आगाज करते हैं। द ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन का इंटरनेशनल ग्रीन एप्पल अवार्ड जीतने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? चार राज्य आपको दिए गए हैं, कौन सा राज्य होगा इसका राइट ऑप्शन आपको बताना है। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल एक बार छाप दीजिए कमेंट सेक्शन में राइट ऑप्शन बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन होगा तेलंगाना। किसका होगा? तेलंगाना। द ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन का इंटरनेशनल जो ग्रीन एप्पल अवार्ड जीतने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तेलंगाना। ठीक है, बिल्कुल सर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि दिवंगत हुई पुलित्जर पुरस्कार विजेता उपन्यासकार कॉमर्स मैक मैकार्थी का संबंध किस देश से था? चार देशों के नाम है कनाडा, ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका या फ्रांस। किस देश से संबंधित है? तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। बिल्कुल कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती और बिना कुछ कहे जय जय कार नहीं होती मेरे लाडले। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा एक बार कमेंट सेक्शन में सभी बच्चे छाप दीजिए। बिल्कुल दिवंगत हुए वो पुलित्जर पुरस्कार विजेता उपन्यासकार कोमर मैक मैकार्थी का संबंध आपके संयुक्त राज्य अमेरिका से था। ठीक है, बिल्कुल सर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, भारत की मेटाबॉलिक गैर संचारी रोग स्वास्थ्य रिपोर्ट किसने जारी की है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, छाप के रखना आने वाले सभी एग्जाम की दृष्टि से सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन। बिल्कुल एक बार सभी बच्चे छाप दीजिए कमेंट सेक्शन में कौन सा इसका राइट ऑप्शन होगा। Indian Council of Medical Research, AYUSH मंत्रालय, Indian Council of Medical Research या इनमें से कोई नहीं। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है।
बिल्कुल साथ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल लाल इसका राइट ऑप्शन होगा Indian Council of Medical Research. ठीक है, बिल्कुल सर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की कि भारत में ईवी उद्योग के लिए इवॉल्व मिशन किसने प्रारंभ किया है? एसबीआई, एचडीएफसी, बीओबी या एसआईडीबीआई? तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन होगा आपका एसआईडीबीआई, इसका राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, बिल्कुल सर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान सरकार की किस योजना को digital transformation in social sector श्रेणी में गोल्ड अवार्ड 2023 दिया गया? बिल्कुल साहब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में, क्या मुख्यमंत्री चिरंजीवी श्रमिक संबल योजना या बाल गोपाल योजना या मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना या जन आधार योजना? तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल साहब दीजिए एक बार सभी बच्चे कमेंट सेशन में राइट ऑप्शन। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल बिल्कुल आपका राइट ऑप्शन जन आधार योजना। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना, जिसमें जो आपके हॉस्पिटल्स है चाहे प्राइवेट हो, जिसमें चिरंजीवी योजना लागू की है, जहां पे फ्री में इलाज होता है और चिरंजीवी के द्वारा उनके खाते में पैसे आ जाते हैं आपके जो हॉस्पिटल्स है उनके वाले। बाल गोपाल योजना जो दुग्ध से ही उत्पन्न है, जो स्कूल में जो दुग्ध दिया जाता है आपको, उससे बच्चों को दुग्ध दिया जाता है, उससे रिलेटेड है। और बात करते हैं मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म योजना, जो स्कूल के अंतर्गत जो यूनिफॉर्म दी जाती है, स्कूल के ड्रेस दी जाती है सरकारी स्कूलों में, वो योजना मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म जो वितरण योजना है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि भारत के किस राज्य में दूध की सबसे ज्यादा खपत होती है? तो कौन से राज्य में सबसे ज्यादा खपत होती है आपको बताना है। चार राज्य आपके सामने है और राइट ऑप्शन आपको बताना है। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल एक बार सेशन को दबा के शेयर भी कर दीजिए। बिल्कुल मेहनत करोगे तो सफलता जरूर मिलेगी आपको एक ना दिन। इसीलिए कहा है कि रख हौसला वो मंजिल भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा, यूं रूठ कर ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो लाडले भारत के किस राज्य में दूध की सबसे ज्यादा खपत होती है? राजस्थान में होती है। उसके बाद में कहां होती है? आपके उत्तर प्रदेश में होती है। ठीक है, बिल्कुल सर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो वास्को डी गामा सबसे पहले भारत कब आए थे? 20 अगस्त चौदह सौ अठानवे, 20 मई चौदह सौ अठानवे या 20 अप्रैल चौदह सौ अठानवे या 20 मार्च चौदह सौ अठानवे। तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए।
बिल्कुल साथ दीजिए एक बार। वास्को डिगामा भारत कब आए थे? बिल्कुल साथ दीजिए, समुद्री यात्रा के द्वारा भारत में आए थे और आए कब थे? 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे। ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल से कहीं दिक्कत आपको आठ जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में भी वहां पे देखा मिला जाएगा, पुर्तगाली नाविक वास्को डिगामा भारत में खोज के निकले निकला था और 20 मई चौदह सौ अठानवे को केरल के 20 मई को आपको जो केरल है उस केरल राज्य में प्रवेश किया था और केरल राज्य से कहां किया गया था? कोझिकोड जिले में। जिले का नाम पूछ लिया जाए तो कोझिकोड जिले और राज्य का पूछ लिया जाए तो कहां पे? आपके केरल राज्य के। ठीक है, समुद्री यात्रा के द्वारा भारत की यात्रा के लिए ये निकले थे। ठीक है, बिल्कुल सर। और 8 जुलाई के दिन ही ये निकले थे भारत की यात्रा के लिए। कल्लीकट कप्पड़ गांव है, गांव का याद रख सकते हो आप, कप्पड़ गांव। ठीक है, बिल्कुल सर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? साहब दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में, बड़ा ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। स्वामी विवेकानंद वास्तविक नाम, बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन होगा आपका नरेंद्र नाथ दत्त, जो स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम था। ठीक है, बिल्कुल सर। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि किस देश में सबसे ज्यादा लोग बेरोजगार घूमते हैं, कि किस देश में सबसे ज्यादा बेरोजगार लोग हैं वो घूमते हैं। चार देशों के नाम आपके सामने हैं, साथ दीजिए एक बार राइट ऑप्शन बिना किसी देर के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल आपका राइट ऑप्शन होगा दक्षिण अफ्रीका। कौन सा होगा? दक्षिण अफ्रीका देश है जो सबसे ज्यादा बेरोजगार वहां पे घूमते हैं। ठीक है, बेरोजगारों की कमी भारत में भी नहीं है मेरे शेर, पर आपके दक्षिण अफ्रीका से औसतन देखा जाए तो कम है। ठीक है, बिल्कुल सर, मेहनत करोगे तो आप भी सभी रोजगार बन जाओगे। अगर आज आपने इस सत्तर में आपने अगर तीन घंटे मेहनत कर ली तो वो आपकी तीन घंटे की मेहनत आपको जो बारह घंटे बेरोजगार रहकर काम करने में ज्यादा दिक्कत होगी, उससे अच्छा है अभी तीन घंटे मेहनत कर लो। तो तीन घंटे मेहनत अभी आपको बहुत ज्यादा लग रही है, बहुत कठिनाई लग रही है, पर मेरे शेर जब आप प्राइवेट सेक्टर में जाओगे तो प्राइवेट सेक्टर में जब बारह घंटे आपको काम करना पड़ेगा ना, तब आपको याद रहेगा कि अगर आप उस टाइम हमने तीन घंटे मेहनत कर ली होती तो आज ये दिन देखना नहीं पड़ता है। इसलिए हम आपको बार बार कहते हैं, लग जाओ, मेहनत करो, सफलता आपका कदम जरूर चूमेगी। अगर आप में हौसला है, जज्बा है कुछ बनने का, तो लाडले मेहनत करो और कुछ हासिल करो, क्योंकि दुनिया में जिसके पास कुछ पौधा है उसी को पूछा जाता है, जिसके पास पद है या ओहदा है उसी की यहां पे कदर है, जिसके पास कुछ नहीं है उसे कोई नहीं पूछता है मेरे शेर। तो देर से बनो पर सवेर से बनो, बनो जरूर, कि देर से बनो सवेर से बनो, पर बनो जरूर इस दुनिया में, क्योंकि यहां पे पूछा जाता है वो इसी को जिसके पास कुछ होता है मेरे सिर। तो किस देश में सबसे ज्यादा बेरोजगार होते हैं? दक्षिण अफ्रीका में। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि किस देश का झंडा दोहरे त्रिभुज में है? कि दोहरे त्रिभुज में झंडा है किस देश का है? ना आयताकार है ना गोल है, तो त्रिभुजाकार है। किसका है? बांग्लादेश का है, क्यूबा का है, नेपाल का है या भूटान का है? तो किस देश का है? छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल सर आपका राइट ऑप्शन है, बिल्कुल नेपाल देश का जो झंडा है वो त्रिभुज में है। किसमें? त्रिभुज के समान संरचना है नेपाल के झंडे की। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि एलिसा टेस्ट किस रोग का परीक्षण है? छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। आई फ्लू बिल्कुल अभी हाल ही में चल रहा है सबके आई फ्लू, नैनों से नैन मिले, नैनों के नैन मिलने से आई फ्लू हो जाता है ना, किसी के आंख में आंख डालने से आई फ्लू हो जाता है। और वो भी क्या दौर था जब आंख से आंख मिलाने पे कुछ और ही होता था, है ना, पर असलियत में होता क्या, आई फ्लू होता है। ठीक है मेरे सर, बिल्कुल जो अभी हाई भी चल रहा है, माइग्रेन, एचआईवी या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल आर्मी में तीन बार क्वेश्चन पूछा गया एलिसा टेस्ट का, आर्मी में तीन बार पूछा गया बिल्कुल। और BSTC के लिए भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है बिल्कुल, ये 2018 में BSTC में क्वेश्चन पूछा गया था बिल्कुल। इसका राइट ऑप्शन होगा एचआईवी एड्स का। ठीक है, एलिसा टेस्ट होता है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि जीव विज्ञान के जनक कहे जाते हैं, किसको कहा जाता है? चरक, थियोपेस्टस, डॉक्टर पुष्पमित्र भार्गव या अरस्तु। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा आपका आज का, तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल सर, जीव विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? आपके अरस्तु को कहा जाता है। किसको? अरस्तु को कहा जाता है। इसके साथ ही में आपके जीव विज्ञान है जिसे बोला जाता है इंग्लिश में बायोलॉजी, बायोलॉजी। इसके साथ ही बायोलॉजी के अलावा जूलॉजी, इसके साथ ही जूलॉजी, बिल्कुल आपके जूलॉजी का भी जनक कौन है? आपके अरस्तु कहलाते हैं। ठीक है बिल्कुल सर। इसके अलावा बात करते हैं आपके थियोपेस्टस की, तो थियोपेस्टस किसके जनक है? आपके बोटनी के। बोटनी के जनक कौन है? थियोपेस्टस। और इसे हिंदी में बोला जाए तो वनस्पति विज्ञान।
वनस्पति विज्ञान के जनक। ठीक है मेरे सर, बिल्कुल सर। बात करते हैं जूलॉजी की, तो जूलॉजी को क्या कहा जाता है हिंदी में? जंतु विज्ञान। क्या कहा जाता है? जंतु विज्ञान कहा जाता है। ठीक है मेरे सर, बिल्कुल सर। बात करते हैं आपके चरक संहिता की, तो चरक संहिता जो औषधि विज्ञान में महत्वपूर्ण योगदान था इनका, किसमें योगदान था? औषधि विज्ञान में। औषधि विज्ञान में इनका महत्वपूर्ण योगदान था। बिल्कुल इनका एक ग्रंथ भी है जो चरक संहिता सबसे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी पूछा जाता है। कौन सा है? चरक संहिता, एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण चरक संहिता ग्रंथ है जो आपके चरक के द्वारा लिखित है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, साथ में स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, लोहे में जंग को रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है, क्या प्रयोग किया जाता है यह आपको बताना है। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। तो बिल्कुल सर, जो लोहे पे जंग लगने के लिए आपका गैल्वेनीकरण या गैल्वेनाइजेशन किया जाता है, गैल्वेनीकरण की क्रिया की जाती है, मतलब जस्ते की परत लगाई जाती है जिसमें जिंक उपयोग किया जाता है, जस्ते की परत, जिसे आपका जिसे मारवाड़ी भाषा में बोला जाता है काट, काट नहीं आता है ना, या जंग नहीं लगता है। ठीक है, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि मनुष्य में मधुमेह रोग किसकी कमी से होता है? कि मनुष्य में जो मधुमेह होता है वो किसकी कमी से होता है, यह आपको बताना है। तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट ऑप्शन बिना किसी देरी के। देखता हूं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए। बिल्कुल मोटिवेट होते रहना है, मोटिवेशन कभी डाउन मत कीजिए आप, क्योंकि सब कुछ मोटिवेशन पे डिपेंड करेगा आपके। बिल्कुल साथ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट ऑप्शन बिना किसी देरी के। बिल्कुल फिक्र करता है क्यों, कि बिल्कुल फिक्र करता है क्यों, फिक्र से होता है क्या, कि फिक्र करता क्यों है, फिक्र से होता है क्या, तू कर ले खुद पे आज भरोसा, कि तू कर ले खुद पे आज भरोसा, फिर देख होता है क्या। तो बिल्कुल मधुमेह किसकी कमी से होता है? आपके इंसुलिन की कमी से। किसकी कमी से? इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। ठीक है, बात करेंगे आपके आयोडीन की कमी से, तो आयोडीन की कमी से गलगंड या घेंगा रोग हो जाता है। क्या हो जाता है मेरे सिर? गलगंड रोग हो जाता है या घेंगा, घेंगा रोग या गलगंड। ठीक है, विटामिन की कमी से देखा जाए तो विटामिन की कमी से कौन कौन से होते हैं? एक तो विटामिन ए की कमी से, विटामिन बी की कमी से, विटामिन सी की, विटामिन डी की। इंपॉर्टेंट यही है चार है। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी।
ठीक है, बिल्कुल सर। बात करेंगे विटामिन बी की, तो विटामिन बी की कमी से, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग। बात करें विटामिन सी की, तो सी की कमी से स्कर्वी रोग, और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग। ठीक है, छोटे बच्चों में जो हड्डियां हैं वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है और वयस्कों में भी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। विटामिन सी जो खट्टे फल और पीले फलों में पाया जाता है। विटामिन डी, बात करें विटामिन ई की, तो ई में लाडले बांझपन और सुंदरता। बांझपन किसे होता है? विटामिन ई की कमी से। साथ ही में सुंदरता किस विटामिन की वजह से बढ़ती है आपकी? विटामिन ई की वजह से। ठीक है, बात करते हैं विटामिन के की, तो रक्त का थक्का, रक्त का थक्का नहीं बनता है मेरे शेर। ठीक है, बिल्कुल सर। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे की ओर चलेंगे। जितने भी तेलीय बीज है, जितने भी आपके तेलीय बीज है, उन सभी तेलीय बीजों में भी विटामिन आपका ई होता है, तेलीय बीजों में। छाप लिया? बिल्कुल सर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ में बनता है? अमोनिया और carbon dioxide, magnesium cyanide, zinc phosphate या पोटेशियम साइनाइड। छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट ऑप्शन बिना किसी देरी के। बिल्कुल बिल्कुल मेरे से रोहित, अंकित, फौजी, आर्मी लवर, थारू भाई वाला, डानी वाला, बिल्कुल आप सभी का स्वागत है। बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन है चूहे मारने के जहर को जो रासायनिक पदार्थ से बनाया जाता है वो आपके जिंक फास्फेट से बनाया जाता है। किसे? जिंक फास्फेट से बनाया जाता है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, कि कोबाल्ट किस में पाया जाता है? वैसे कोबाल्ट साल्ट पाया जाता है, बिल्कुल। कोबाल्ट किसके रूप में पाया जाता है? साल्ट के रूप में। तो इसका राइट ऑप्शन आपको बताना है। छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। तो किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है मेरे सर? विटामिन आपके बी ट्वेल्व है। किसमें? बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। ठीक है, विटामिन डी किससे? धूप से प्राप्त होता है मेरे सिर। डी से हमने बताया था कि सर डी के सर, और डी के सर आपको वर्दी पहनाने के, आर्मी वालों को वर्दी पहनाने के लिए पसीना बहाते हैं। क्या बहाते हैं? पसीना बहाते हैं। और पसीने किससे होता है? आपके धूप से होता है। ठीक है, तो आ गया घुमा फिरा के धूप से विटामिन डी प्राप्त होता है। विटामिन ए आपके दूध, मक्खन, मांस, अंडा, पनीर, गाजर से प्राप्त होता है। और एक ही कमी से वैसे रतौंधी रोग होता है, जो आपके हाल ही में सीएचएसएल एग्जाम में पूछा गया था। बात करें इसे अभी हमने बताया था कि सुंदरता बढ़ती है, बांझपन इससे होता है। ठीक है, बिल्कुल सर।
अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि किस जीव का दिल एक मिनट में हजार बार धड़कता है। बिल्कुल, वैसे बच्चों का दिल ज्यादा ही धड़कता है, है ना, और जिनको ज्यादा धड़क जाता है उनके लिए भी एक कठिनाई होती है। तो ज्यादा भी नहीं धड़कना चाहिए और कम भी नहीं धड़कना चाहिए, लिमिट के अनुसार धड़कना चाहिए। और यह भी नहीं है कि हर किसी के लिए धड़क जाए, है ना, वो धड़कन की बात अलग है और यह धड़कन की बात अलग है, ठीक है। बात करें जिस जीव का दिल एक मिनट में धड़कता है, कितनी बार? एक मिनट में हजार बार, वो कौन सा जीव है ये बताना है। छिपकली, मेंढक, बिच्छू या सांप। तो मेरे सिर सबसे ज्यादा वैसे एक मिनट में हजार बार धड़कता है आपका छिपकली का, ठीक है, कितना? छिपकली का। और बात करते हैं मनुष्य का, तो मनुष्य का एक मिनट में कितनी बार धड़कता है आपका? मनुष्य का, मनुष्य का एक मिनट में आपका बहत्तर बार धड़कता है। कितनी बार? बहत्तर बार धड़कता है, ठीक है। एक बार धड़कन में, एक बार धड़कन में लगा समय कितना होता है यह बताना है, क्योंकि एक मिनट में आपका मनुष्य का जो एक मिनट में धड़कता है बहत्तर बार, और एक मिनट में कितनी होती है? साठ सेकंड, ठीक है। तो बात करते हैं साठ सेकंड, तो साठ सेकंड में बहत्तर बार धड़का तो एक मिनट में लगा समय आपको पता चल जाएगा, तो कितना होगा? जीरो पॉइंट आठ सेकंड, ठीक है। बात करेंगे एक बार धड़कन किया, जब एक बार धड़कन करता है तो कितने रक्त को वो पंप करता है या कितने रक्त को हृदय निकालता है, तो वह रक्त निकालता है सत्तर एम एल। सत्तर एम एल रक्त को एक बार पंप करते ही निकालता है, मतलब जीरो पॉइंट आठ सेकंड में सत्तर एम एल रक्त को हृदय निकाल देता है। इतना व्यस्ततम अंग होता है आपका, इसलिए इसको सदा खुश रखिए। मैं बार बार आपको कहता हूं दिल को खुश रखिए, दिल को दुखाइए नहीं है, क्योंकि दिल ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और सबसे व्यस्ततम होता है, ठीक है। क्योंकि यह जो समय है यह बार बार नहीं आता है, इसीलिए इस समय से सदुपयोग कीजिए और इसको व्यस्त ना जाने दीजिए, ठीक है। बिल्कुल कि ना दोस्ती के लिए ना मोहब्बत के लिए वक्त रुकता नहीं किसी के लिए, कि ना दोस्ती के लिए ना मोहब्बत के लिए वक्त रुकता नहीं किसी के लिए। बिल्कुल अपने दिल को ना दुखा यूं ही इस जमाने की बेरुखी के लिए, वक्त के साथ चलता रहे यही बेहतर है आदमी के लिए। तो बिल्कुल 0.8 सेकंड में 70 एमएल रक्त को निकाल देता है, तो एक मिनट पूरी हो जाती है तो कितना रक्त को निकाल देता है, तो एक मिनट में कितनी बार धड़का? बहत्तर बार। और एक मिनट में जो 0.8 सेकंड में कितना एमएल रक्त निकलता है? 70 एमएल। तो दोनों को गुना किया तो लाडले 5040, मतलब लगभग 5 लीटर को एक बार में पंप कर देता है। और मनुष्य में वैसे रक्त कितना होता है? 5 से 7 लीटर, यानी कि एक मिनट में मनुष्य में जितना रक्त होता है लगभग उसको एक मिनट में ही पंप कर देता है, शुद्ध कर देता है। तो इससे इसको हमेशा खुश रखिए, ठीक है। बिल्कुल सर, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है। बिल्कुल बड़ी कहावत है, इंपॉर्टेंट भी कहावत है, तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बहुत बार पूछा भी जाता है और कहा भी जाता है हमारे दैनिक जीवन में भी कि किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है।
बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन होगा आपका निजामुद्दीन औलिया। आपके सुल्तान है, सुल्तान ने उल्गू खां के सुल्तान ने उल्गू खां और निजामुद्दीन औलिया को, निजामुद्दीन औलिया को जहां पे दिल्ली पे जब पहुंचे थे तो दिल्ली पहुंचने पे उन्हें दंड देने की धमकी दी थी, जिसके बारे में औलिया ने कहा था कि दिल्ली अभी बहुत दूर है मेरे शेर। ठीक है, बिल्कुल सर, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि दुख में सब सुमरिन करे सुख में करे न कोई। यह पंक्ति किसने कही थी? बड़ी ही इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग है लाडले कि दुख में सब सुमिरन कहे करे, कि दुख में सब सुमिरन करे सुख में करे न कोई, यह पंक्ति किसने कही थी? बिल्कुल सुख में सभी साथ होते हैं पर दुख में सब अपनी अपनी पीठ दिखा के चले जाते हैं। यही आज की जिंदगी का फंडा होता है। और जो इंसान आपकी अगर दुख में आपके साथ हो रहता है, जो इंसान आपके किसी भी दुख में आपके अगर कोई सा भाई आपकी जिंदगी में अगर किसी भी प्रकार का दुख है और उस दुख की घड़ी में आपके अगर साथ है तो वो इंसान आपकी जिंदगी में कभी भी नहीं भूल सकते उस इंसान को, क्योंकि सुख में तो सभी साथ में रहते हैं पर मजा तब आता है जब कोई दुख में साथ रहता है, वही एक सच्चा दोस्त होता है। तो दुख में सभी स्मरण करे सुख में करे न कोई, यह पंक्ति आपके कबीरदास ने कही थी। कबीर बाबा फक्कड़ ने यह बात कही थी। ठीक है, बिल्कुल सर, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि नाट्य शास्त्र किसकी रचना है? सोमदेव, कालिदास, भरत मुनि या जयनायक? तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। नाट्य शास्त्र किसकी रचना है मेरे शेर? बिल्कुल बिल्कुल भरत मुनि की। किसकी है? आपके भरत मुनि की नाट्य शास्त्र रचना है। ठीक है, बात करेंगे आपके सोमदेव की, तो सोमदेव किसकी रचना है? आपके रुतासरी सत्यासागर। क्या है आपकी? रुतासरी सागर जो सोमदेव की रचना है। ठीक है, बात करेंगे कालिदास की, तो कालिदास की अभिज्ञानम शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतलम, अभिज्ञानम शाकुंतलम तो बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है, पिछली बार BSTC में भी पूछी गई थी। और एक है कुमार संभवम, कुमार संभवम, यह भी आपकी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और बात करेंगे जयनायक की, किसकी? जयनायक की, जिनकी रचना कौन सी है? पृथ्वीराज विजय। कौन सी है? पृथ्वीराज विजय।
पृथ्वीराज विजय आपकी राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। बिल्कुल सर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए, जो अभी तक एग्जाम में पूछे गए वही ऑप्शन आपको दिए गए, ताकि जो आपके अभिज्ञानम शाकुंतलम जो आर्मी में पूछा गया था इसलिए हमने ऑप्शन में दे दिया। तो एक साथ आपको पांच पांच क्वेश्चन कंप्लीट हो रहे हैं। बिल्कुल ले लिया स्क्रीनशॉट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला है आपका रीजनिंग का नौ सात अट्ठाईस छब्बीस पैंसठ तिरसठ एक सौ छब्बीस। इसका राइट ऑप्शन क्या होगा ये आपको कमेंट सेशन में बताना है, तो बता दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। बिल्कुल सर साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में, बिल्कुल देख लेते हैं एक बार। कमल, अंकित, अंकुर, नोहित, सपना, संकट, ललिता, बिल्कुल बिल्कुल देखते हैं एक बार सभी बच्चे देख लीजिए। यहां पे है नौ और सात, नौ और सात में अंतर देखा जाए तो दो का अंतर है, ठीक है, दो का अंतर मान लिया माइनस में, तो यहां पे सीधा अट्ठाईस हो रहा है गुरुजी, तो संख्या नहीं बन रही है, आगे छब्बीस है, यह भी नहीं मिल रहा है, तो गुरुजी दो दो संख्या लगभग पास पास में से नजर आ रही है, है ना। तो ऐसी कोई ट्रिक लगाओ, तो लाडले हम यहाँ पे लगाते हैं दो का क्यूब, किसका लगाते हैं, दो का क्यूब लगाते हैं, ठीक है। तो दो का क्यूब कितना हुआ आठ, दो का क्यूब प्लस वन जोड़ दिया नौ हो गया। आगे आपके दो का क्यूब प्लस माइनस एक कर दिया, ठीक है, दो का क्यूब आठ, आठ में से एक गया सात, ठीक है। बात करते हैं आगे, यहां पे तीन का क्यूब किया, तीन का आपका क्यूब किया, तो तीन का क्यूब किया कितने हुए आपके सत्ताईस, सत्ताईस प्लस एक अट्ठाईस, ठीक है। पहले क्यूब कर दिया, फिर एक माइनस करना, यहां पे भी तीन का क्यूब माइनस एक, तो तीन का क्यूब सत्ताईस, सत्ताईस में से माइनस सत्ताईस में से माइनस गए एक, तो कौन सा हो गया छब्बीस, ठीक है। क्यूब प्लस एक, क्यूब माइनस एक, क्यूब प्लस एक, क्यूब माइनस एक, साथ ही में श्रृंखला भी चल रही है दो तीन चार पांच, इसी प्रकार चल रही है। आगे भी देख लेते हैं, लागू होता है, तीन हो गया, यहाँ पे चार का देखते हैं कि चार का क्यूब कर लिया, ठीक है सर, प्लस एक जोड़ो, देखे चौसठ और एक पैंसठ हो गया, ठीक है सर, बन रहा है। तो यहाँ पे यहाँ पे भी चार का क्यूब प्लस माइनस एक, क्यूब प्लस हो गया माइनस एक होगा, तो चौसठ माइनस एक तिरसठ, गुरुजी यहाँ पे भी लागू हो रहा है। बात करें पांच की, तो पांच का क्यूब किया कितना हुआ एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस प्लस एक छब्बीस हो गया, ठीक है। अब बात करेंगे आगे, तो आगे कौन सा होगा, पांच का क्यूब माइनस एक, क्या होगा, पांच का क्यूब माइनस एक, तो पांच का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में से माइनस क्या एक, तो एक सौ चौबीस, तो क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आएगा एक सौ चौबीस, ठीक है। एक सौ चौबीस किस ऑप्शन में आपके, बी ऑप्शन में, किसमें, बी ऑप्शन में, तो बी ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। बिल्कुल से देख लीजिए, पहले दो तीन चार पांच का क्यूब है, पहले क्यूब करके प्लस एक जोड़ा, फिर क्यूब करके माइनस किया, उसके बाद क्यूब करके प्लस एक, क्यूब करके माइनस एक, क्यूब करके प्लस एक, क्यूब करके माइनस एक, और संख्या चल रही है दो तीन चार पांच, ठीक है। बिल्कुल सर, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन है, नौ बीस का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा? सीधा सा फंडा है, हर एग्जाम में पूछा जाता है दर्पण प्रतिबिंब का, और हमने बताया दाएं से दायां और दायां का बायां, बायां का दायां, ठीक है। और जल में क्या होता है? उल्टा, जल का ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, ठीक है। हमें वो ट्रिक सूत्र लगाना सीधा, ना कि घड़ी बनानी है। तो सूत्र क्या था? ग्यारह साठ, टाइम कितना है? नौ बीस, ठीक है। साठ में से बीस गए चालीस, ग्यारह में से नौ गए दो, ठीक है। दो चालीस का राइट ऑप्शन होगा, तो आपके पहला ऑप्शन है राइट ऑप्शन, ठीक है। बिल्कुल सर, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की ओर कि पुरुष चिकित्सक अच्छे वेन आरेख बताइए, तीनों का कौन सा वेन आरेख बन रहा है ये आपको छापना है। तीन वेन वेन आरेख बने हुए हैं, पुरुष चिकित्सक अच्छे वेन, इनका वेन आरेख बताना है आपको, तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। बिल्कुल मेरे शेर देख लेते हैं कि अगर पुरुष को देख लिया, चिकित्सक अलग देख लिया, अच्छे को देख लिया, तो लाडले इसको पुरुष मान लिया, इसको चिकित्सक मान लिया और इसको अच्छा मान लिया, तो बन रहा है क्या? बिल्कुल सर, बिल्कुल ही नहीं बन रहा है, क्योंकि अच्छे पुरुष भी तो होते हैं, होते हैं ना। मान ली कि अच्छे चिकित्सक अच्छे, आधे कुछ ही चिकित्सक अच्छे होते हैं तो ठीक है मान ली, पर पुरुष भी तो कुछ होंगे ना अच्छे, तो ये तो नहीं बनेगा। बात करते हैं ब ऑप्शन में, तो इसको मान लिया आपको पुरुष, ठीक है, इसको मान लिया चिकित्सक, क्योंकि कुछ पुरुष ही चिकित्सक होते हैं, सारे तो पुरुष चिकित्सक होते नहीं और सारे चिकित्सक भी पुरुष नहीं होते, ठीक है, क्यों महिलाएं भी तो होती है। बात करें चिकित्सक की, सारे में नहीं, बात करते हैं अच्छे की, तो इसको अच्छा मान लिया, तो दोनों अच्छे भी होते हैं, पुरुष भी अच्छा होता है और चिकित्सक भी अच्छा होता है, ठीक है। तो यह तो बन सकता है। और सह और देख लेते हैं बनता है क्या? गुरुजी सह तो नहीं बनेगा, क्योंकि सारे पुरुष चिकित्सक नहीं होते, चिकित्सक अच्छे नहीं होते सारे के सारे, ठीक है। और इसमें अगर एक को अलग कर दिया, अच्छे को अलग कर दिया और चिकित्सक पुरुष को थोड़ा थोड़ा कंबाइंड कर दिया तो नहीं बनेगा। तो आपका ब ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन? ब ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन होगा। एक बार सभी बच्चे सेशन को शेयर कर दीजिए और शाम को छह बजे साइंस की क्लास आती है, वो साइंस की क्लास लेना ना भूले, क्योंकि साइंस की क्लास आपके army agniveer और साथ ही में एयरफोर्स वाले बच्चे जिन्होंने ट्वेल्थ पास किए उनके एयरफोर्स का फॉर्म अभी चालू है, जल्दी से जाके भर दे और जुड़ जाए अपनी ब्रह्मास्त्र सीरीज के साथ। और शाम को छह बजे जीत बेच के साथ और आठ बजे मैथ्स की क्लास के साथ, तो जुड़ जाइए और एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। मेहनत करोगे तो सफलता आपको जरूर मिलेगी। इसी के साथ आपके बीच इस क्लास के बीच से इजाजत लेते हैं। जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, खुशहाल मिजाज रहिए।